में एक kauwa रहा करता था। वह अपने काले रंग से हमेशा दुखी रहता था। जब भी वह रंग बिरंगे और खूबसूरत पक्षियों को देखता तो उसके मन में यही विचार आता कि काश मैं भी इनकी तरह खूबसूरत होता। उसने अपने इस विचार को अपने दोस्त तोते के साथ साथ साझा किया, जिस पर तोते ने उसे यह सुझाव दिया कि इस दुनिया का सबसे रंग बिरंगा पक्षी मोर है, इसलिए इस बारे में उसे मोर से बात करनी चाहिए। जब kauwa अपने इस विचार को लेकर मोर के पास गया तब मोर ने उसे कहा, दोस्त तुम इस दुनिया के सबसे भाग्यशाली पक्षी हो। शायद तुम्हें नहीं पता है कि खूबसूरती के साथ कैद भी आती है। सभी खूबसूरत पक्षियों को पिंजरे में कैद कर लिया जाता है और उनसे उनकी आज़ादी छीन ली जाती है, जबकि तुम हमेशा आज़ाद होकर खुले आसमान में उड़ सकते हो। मोर की बात सुनते ही कौवे को अपनी गलती का एहसास हो गया और वह खुशी खुशी घर वापस लौट आया। इस कहानी से मिली सीख moral of the stories in Hindi. इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि कभी भी खुद की तुलना दूसरों के साथ नहीं करनी चाहिए और आपके पास जो भी है उससे खुश रहना चाहिए। भगवान ने हर किसी को अलग और अद्भुत बनाया है।